भारत ने कौन सी प्रणाली अपनाई? भारत ने संसदीय कार्यपालिका को अपनाया है। भारत के संदर्भ में आपको याद रखना होगा कि हमने संसदीय कार्य प्रणाली को अपनाया, अध्यक्षात्मक को नहीं। आखिर क्यों? क्यों हमने अध्यक्षात्मक नहीं अपनाया? क्यों संसदीय प्रणाली ली? किसी भी चीज़ को करने के जब हम करते हैं तो उसके कुछ कारण होते हैं। उन कारणों के कारण हम कुछ करते हैं। फिर जो हम करते हैं वह अगले हमारी कार्रवाई का कारण बन जाता है। तो कारण और कारक को समझना बहुत ज़रूरी है। कारण और कारक के बीच में संबंध बहुत गहरे होते हैं, घनिष्ठ होते हैं। और यदि हम किसी भी विषय का अध्ययन कारण और कारक को लेकर करें तो हमारे इस विषय की समझ बड़ी सरल हो जाती है। खासकर इतिहास को समझना बहुत सरल हो जाता है। भारत में हमने ये संसदीय प्रणाली क्यों अपनाई, इसको यदि समझना है तो हमें जाना होगा थोड़ा इतिहास की ओर। 1918 में भारत अंग्रेज़ों के मातहत था, अंग्रेज़ों की गुलामी में था। 1914-18 का जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होता है तो अंग्रेज़ सरकार ने भारतीयों को वादा किया था कि हाँ, हम आपको स्वराज देंगे। लोकमान्य तिलक का नारा था स्वराज का, Swaraj is my birth right. उसी बर्थ राइट के तहत भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन उस काल में चलता है और अंग्रेजी सरकार को हम प्रथम विश्व युद्ध में मदद करते हैं, इस उम्मीद में कि अंग्रेजी सरकार विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद भारत को स्वराज दे देगी। स्वराज तो नहीं दिया, लेकिन 1919 में एक कानून बनाया जिसे हम कहते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स। मॉन्टेग्यू भारत से भारत मंत्री थे अंग्रेजी सरकार में, और चेम्सफोर्ड जो थे वो भारत के वाइस रॉय और गवर्नर जनरल थे। इनके नाम से एक, एक अधिनियम पारित हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919।
उसके तहत भारत में पहली बार आधुनिक तरीके से चुनावी प्रक्रिया का प्रारंभ होता है। पहली बार आधुनिक तरीके से चुनावी प्रक्रिया का प्रारंभ। स्वराज न दे करके सरकार ने कुछ ऐसी व्यवस्था की जिसमें चुनाव होंगे, मतदान होंगे। ये 1919 के गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट में प्रावधान था। उसके बाद जब दबाव बढ़ता गया, भारतीयों की असंतुष्टि बढ़ती गई तो अंग्रेज़ों ने फिर से एक सुधार किया और 1935 में गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट एक और बनाया। उसमें थोड़े ज़्यादा बड़े स्तर पर चुनाव के प्रावधान और सत्ता का हस्तांतरण कुछ स्तर पर भारतीयों को किए जाने का प्रावधान था। चुनाव के आधार पर सत्ता का हस्तांतरण, इसका प्रावधान बड़े स्तर पर किया गया, लेकिन अंग्रेज़ों की गुलामी के तहत ही कुछ हद तक स्वायत्तता या स्वराज देने की बात कही गई। कहने का तात्पर्य कि जो दो गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया एक्ट जो पास हुए थे, उसमें एक तरीके से चुनावी प्रक्रिया की शुरुआत आधुनिक स्तर में भारत में हुई। भारतीयों ने इसमें भाग लिया और ऐसा करते हुए उन्होंने कई जगह चुनाव भी किए, चुनाव जीते, सरकार बनाई राज्य के स्तरों पर, देश के स्तर पर नहीं, राज्य के स्तर पर, और इस प्रकार कुछ अनुभव मिला उनको। इस चुनावी प्रक्रिया का अनुभव, जिसे हम आ, कह सकते हैं संसदीय प्रणाली। तो हमारे पास चुनाव का अनुभव था, संसद के संचालन का भी अनुभव हो गया। इसलिए पहला कारण भारत में संसदीय प्रणाली के चयन का अपना अनुभव 1919 और 1935 के अधिनियम के तहत संसदीय संचालन और शासन का अनुभव पहला कारण बनता है भारत में संसदीय प्रणाली को लागू करने का। दूसरा, इसके और भी कारण थे संसदीय प्रणाली को लागू करने के, क्योंकि भारत सदैव लोकतंत्र का प्रचारक रहा है, जनता की सत्ता पर उसका विश्वास ज़्यादा रहा। इस बात पर उसका अटूट विश्वास रहा भारतीयों का, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेने वालों का, कि देश की जो सत्ता है वो जनता में है, देश की सत्ता का स्रोत जनता है और जनता की आवाज़ संसदीय प्रणाली में सर्वोत्तम तरीके से पहुँच सकती है, इसलिए संसदीय प्रणाली। दूसरा कारण जो हमने संसदीय प्रणाली को अपनाया या कहना चाहिए अध्यक्षीय प्रणाली को नहीं अपनाया, उसका दूसरा कारण है कि अध्यक्षीय प्रणाली की एक बहुत बड़ी बुराई थी। वो बुराई ऐसी थी कि जिसमें पूरी संभावना थी या रहती है अध्यक्षीय प्रणाली में कि राष्ट्रपति के पास सभी शक्तियाँ केंद्रित रहती हैं। देश के की सभी शक्तियाँ, सभी पावर्स देश चलाने के, देश संबंधी, ये राष्ट्रपति नाम के एक व्यक्ति पर, एक पद पर सीमित हो जाती है। तो न केवल राष्ट्रपति बहुत शक्तिशाली बनने की बन जाता है, बल्कि एक तरीके से व्यक्ति पूजा का खतरा भी बन जाता है। व्यक्ति पूजा अर्थात किसी एक व्यक्ति के पीछे पूरा देश, और ये ठीक नहीं है। जिस काल की हम बात कर रहे हैं उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ पैंतीस और चालीस पैंतालीस की, इस समय व्यक्ति पूजा के बहुत कड़वे अनुभव थे, चाहे वो हिटली, इटली में मुसोलिनी के रूप में हो, चाहे जर्मनी में हिटलर के रूप में हो, और अन्य कुछ और उदाहरण हो। ये व्यक्ति पूजा का ही परिणाम था कि ये दोनों देश और हिटलर और मुसोलिनी इतने ज़्यादा शक्तिशाली बन गए कि वे विश्व युद्ध का कारण बने। इसलिए इस बात का भय था कि अध्यक्षात्मक प्रणाली की ये बहुत बड़ी बुराई जो है वह कहीं हावी ना हो जाए, और इसलिए व्यक्ति पूजा के खतरे को देखते हुए हमने अध्यक्षात्मक प्रणाली को दूर रखा और संसदीय प्रणाली को प्राथमिकता दी। तीसरा कारण, संसदीय व्यवस्था में अनेक प्रक्रियाएँ ऐसी हैं जो ये सुनिश्चित करती हैं कि कार्यपालिका, विधायिका, इनके बीच में घनिष्ठ संबंध हो। और किस ढंग का संबंध? उत्तरदायित्व का। अर्थात कार्यपालिका जो है वो विधायिका के प्रति पूरी तरह उत्तरदायी हो, अकाउंटेबल हो, जिम्मेदार हो। किसके प्रति? विधायिका के प्रति। और विधायिका किनसे बनी होती है? विधायिका अर्थात संसद। संसद में कौन लोग आते हैं?
सांसद सांसद को कौन चुनता है? जनता। अर्थात जनता के प्रतिनिधि वहाँ बैठते हैं, उसके प्रति कार्यपालिका उत्तरदायी रहती है संसदीय प्रणाली में। दूसरे शब्दों में, संसदीय प्रणाली में कार्यपालिका जनता के प्रति उत्तरदायी रहती है, जनता के प्रतिनिधियों के माध्यम से। इसलिए भी संसदीय प्रणाली को हमारे देश के कर्णधारों ने, हमारे देश के संविधान निर्माताओं ने संसदीय प्रणाली को प्राथमिकता दी। चौथा कारण, राष्ट्रपति जो होता है, उसे देश का औपचारिक प्रधान बनाया गया। औपचारिक, फॉर्मल, इस ये औपचारिक प्रधान का क्या अर्थ है, इसको हम विस्तार से पढ़ेंगे जब हम राष्ट्रपति के बारे में, उनकी शक्तियों के बारे में अध्ययन करेंगे। पर आप अभी इतना समझ लें कि राष्ट्रपति जो देश है, वह देश का औपचारिक प्रधान है, जबकि प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान है। राष्ट्रीय स्तर पे प्रधानमंत्री सरकार का प्रधान है, राज्य के स्तर पे मुख्यमंत्री राज्य का प्रधान है। पर पूरे राष्ट्रीय स्तर पर कौन प्रधान होगा सरकार का? प्रधानमंत्री। राष्ट्रपति क्या होगा? औपचारिक रूप से प्रधान होगा। संसदीय प्रणाली को अपनाने के कारणों को हमने समझा और इसमें यह जाना कि राष्ट्रपति औपचारिक प्रधान है, देश का औपचारिक रूप से मुखिया है। यह भी हमने समझा कि राष्ट्रपति जो है वो कार्यपालिका का भी अंग है, यद्यपि वह विधायिका का अंग भी है, और इस प्रकार दोनों के बीच में एक लिंक भी है। राजनीतिक कार्यपालिका की जब मैंने बात की थी तो मैंने आपको बताया था कि राजनीतिक कार्यपालिका में सरकार के प्रधान और उसके मंत्री आते हैं और सरकार की नीतियों के लिए यही कार्यपालिका जिम्मेदारी होती है, राजनीतिक कार्यपालिका जिम्मेदार होती है। स्थायी कार्यपालिका की जब बात की थी तो बताया था कि इसमें सरकारी नौकरी वाले सदस्य होते हैं और जो रोज़मर्रा प्रशासन के लिए उत्तरदायी होते हैं। कार्यपालिका के नामों के बारे में मैंने अलग-अलग बता दिया कि अलग-अलग देशों में अलग-अलग रूप से अलग-अलग तरीकों से इनको बुलाया जाता है, संबोधित किया जाता है, जिसमें राष्ट्रपति हैं, चांसलर हैं, राजा हैं, रानी हैं, आदि आदि। कार्यपालिका के प्रकारों की बात करते हुए उसे यदि हम इसे संक्षिप्त रूप में कुछ ऐसा देखें तो हम कार्यपालिका को दो प्रकारों में बांट सकते हैं। सामूहिक नेतृत्व के सिद्धांत पर, ये जो मैंने बंटवारा किया है ये कुछ दूसरे आधार पर किया है, नेतृत्व के आधार पर।
तो पहला जो इसका भा, पहला जो इसका विभाजन है वो इस आधार पर किया जा सकता है सामूहिक नेतृत्व के सिद्धांत के आधार पर ये प्रणाली, और दूसरी है एक व्यक्ति के नेतृत्व के आधार पर। जब सामूहिक नेतृत्व के आधार की बात करते हैं तो उसे हम एक तरीके से दो भागों में बांट सकते हैं। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के आधार पर कार्यपालिका के प्रकार की यदि बात करें तो हम उसे दो भागों में बांट सकते हैं। पहला तो है संसदीय प्रणाली और दूसरा है अर्ध अध्यक्षात्मक प्रणाली। कुछ देशों में अर्ध अध्यक्षात्मक प्रणाली है, उसका हमने जिक्र किया है, और कुछ देशों में संसदीय प्रणाली है। ये दोनों प्रणालियां सामूहिक नेतृत्व के तहत आती हैं। यदि संसदीय प्रणाली को और हम गहराई से समझें तो उसमें सरकार का प्रमुख प्रधानमंत्री होता है, बहुमत दल का नेता विधायिका में होता है, वही आदमी बहुमत दल का नेता विधायिका में होता है। ये संबंध है प्रधानमंत्री का विधायिका बनाम कार्यपालिका में। एक और कार्यपालिका के सदस्य के नाते वह सरकार का मुखिया है, दूसरी ओर बहुमत दल का नेता होने के नाते वह विधायिका का भी सदस्य है और विधायिका के प्रति उत्तरदायी है, विधायिका के प्रति जवाबदेह है। ये संबंध आपको बार-बार समझना होगा। एक ही व्यक्ति दो पदों पर है, वह संसद का बहुमत दल का नेता है और जो और इस प्रकार वह विधायिका का सदस्य है और इस प्रकार वह विधायिका के प्रति विधायिका का सदस्य है, और जो भी बहुमत दल का नेता होगा वह सरकार का नेतृत्व करेगा, प्रधानमंत्री बनेगा, और ऐसा करते हुए वह सरकार का या कार्यपालिका का भी अंग बन जाएगा। ये संबंध आपको समझना होगा अच्छी तरह। सरकार का मुखिया होने के नाते वह विधायिका के प्रति जिम्मेदार है, विधायिका के प्रति अकाउंटेबल है, जवाबदेह है। देश का प्रमुख कुछ देशों में राजा है, कुछ देशों में राष्ट्रपति है। जहां राजा है वहां संवैधानिक राजतंत्र है और जहां राष्ट्रपति है वहां संसदीय गणतंत्र है। लेकिन दोनों ही स्थितियों में चाहे वो राजा हो चाहे राष्ट्रपति हो, वह मात्र औपचारिक रूप से देश का प्रमुख है।
यदि देश के प्रमुख की बात करें तो असली जो प्रमुख है, वह प्रधानमंत्री होता है। लेकिन जहाँ पर संवैधानिक रूप से राजा को या राष्ट्रपति को प्रमुख कहा गया है, वहाँ पे राजा संवैधानिक राजतंत्र और राष्ट्रपति संसदीय गणतंत्र का प्रमुख, जैसा भारत में हो। और ये दोनों ही स्थितियों में वह केवल औपचारिक दृष्टि से शासन प्रमुख है। कार्यपालिका के प्रकारों में से जो वह प्रकार है जिसको सामूहिक सामूहिक नेतृत्व के तहत जो आता है, उसका तो हमने यहाँ वर्णन समझ लिया। अब एक पक्षी या एक व्यक्ति के नेतृत्व के सिद्धांत पर जो आधारित प्रणाली है, थोड़ा उसको देखें। जहाँ पे अध्यक्षात्मक प्रणाली है, उसे एक व्यक्ति एक नेतृत्व की प्रणाली कहेंगे। अध्यक्षात्मक प्रणाली, सामूहिक नेतृत्व वाला सिद्धांत वहाँ लागू नहीं होता। इस अध्यक्षात्मक प्रणाली में सामान्यतः राष्ट्रपति मुखिया होता है और वह औपचारिक रूप से नहीं, सारी शक्तियाँ राष्ट्रपति में होती हैं। वह सरकार का प्रमुख तो अवश्य होता ही है, साथ ही साथ देश का प्रमुख भी होता है। सरकार का प्रमुख तो होता ही है, साथ ही साथ वह देश का प्रमुख हो जाता है। जबकि संसदीय प्रणाली में, सामूहिक नेतृत्व वाली प्रणाली में दोनों अलग अलग थे। इसके साथ ही एक व्यक्ति, एक नेतृत्व की कार्यपालिका के प्रकार में अध्यक्ष पद का चुनाव मतदान से होता है, जबकि संसदीय प्रणाली में अध्यक्ष का चुनाव मतदान से नहीं, अप्रत्यक्ष तरीके से होता है या राजतंत्र से रहता है। ऐसी स्थिति में एक बड़ी अजीब बात होती है, जहाँ एक व्यक्ति के नेतृत्व में सिद्धांत पर आधारित प्रणाली लागू है, वहाँ पर राष्ट्रपति जो है या अध्यक्ष जो है, वह विधायिका के प्रति जिम्मेदार नहीं होता, विधायिका के प्रति जवाबदेह नहीं होता, अर्थात जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के प्रति उसकी जवाबदेही नहीं रहती। ये आपको दोनों के बीच का मूल अंतर समझना होगा। संसदीय प्रणाली में सरकार का जो प्रमुख है वह जवाबदेह है जनता के प्रतिनिधियों के प्रति, पर अध्यक्षीय प्रणाली में वह जवाबदेह नहीं है और उस हद तक वह बहुत शक्तिशाली हो जाता है। कई बार इतना शक्तिशाली कि शंका बन जाती है कि कहीं यह तानाशाही प्रवृत्ति को जन्म न दे दे, सर्वशक्तिमान न हो जाए। इसी भय के रहते हमने भारत में अध्यक्षीय प्रणाली को न लेकर के संसदीय प्रणाली को अपनाया है।
थोड़ा राष्ट्रपति के बारे में जानने की कोशिश करें। राष्ट्रपति जिन देशों में औपचारिक प्रधान होता है, वहाँ क्या स्थिति होती है? राष्ट्रपति को केंद्र में रखकर हम पहले देखें कि ये मूल रूप से औपचारिक प्रधान रहता है। और औपचारिक प्रधान का अर्थ मैंने आपको बता दिया, नाम मात्र के लिए। इसे हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, नाम मात्र के लिए। वह देश का प्रमुख, राज्य का प्रमुख होगा, लेकिन सरकार का प्रमुख नहीं। सरकार का प्रमुख प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल, जो मंत्रिपरिषद, जो संसद के प्रति जवाबदेह होंगे। नाम मात्र की स्थिति में नियुक्त किया गया राष्ट्रपति संसद के प्रति जवाबदेही नहीं रखता, वो मात्र औपचारिक प्रधान है। दूसरा, कार्यपालिका की शक्तियाँ औपचारिक रूप से उसकी हैं। मैंने आपको बताया प्रारंभ में कि राष्ट्रपति कैसे कार्यपालिका और विधायिका दोनों में अपना स्थान पाता है। सरकार के तीन अंगों में से दो अंगों में, दो अंगों का वो हिस्सा है। और ऐसा परिलक्षित होता है पहली नज़र में कि राष्ट्रपति बहुत शक्तिशाली है। लेकिन ये बात यहाँ स्पष्ट कर दें कि राष्ट्रपति की जो कार्यपालिका संबंधी शक्तियाँ हैं वो बड़ी औपचारिक हैं। इस औपचारिकता का क्या अर्थ है, इसको हम आगे पढ़ेंगे। फिलहाल आप जान रहे हैं कि ये मात्र दिखाने के लिए उसकी शक्तियाँ हैं। वास्तव में ये शक्तियाँ तो सरकार में हैं और सरकार से हमारा ताल्लुक है प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिमंडल पे। वास्तविक शक्तियाँ इनके पास होती हैं, राजनैतिक कार्यपालिका के पास होती हैं। राजनैतिक कार्यपालिका के वो हिस्सा जिसमें प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल हैं। बाकी राष्ट्रपति भी राजनैतिक कार्यपालिका का अंग है, लेकिन उसकी शक्तियाँ मात्र औपचारिक हैं, कहने को हैं बस, नाम मात्र को हैं। उसे देश के मुखिया के रूप में दिखाया जाता है, देश का मुखौटा है, देश का प्रथम नागरिक है, उससे आगे कुछ नहीं।
यदि मैं प्रैक्टिस की बात करूँ, प्रयोग की बात करूँ, तो कार्यपालिका की असली शक्तियाँ प्रधानमंत्री एवं मंत्रिपरिषद के हाथों में होती हैं। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्ष का, पाँच वर्ष के लिए उसे चुना जाता है। जिस तारीख से वे राष्ट्रपति पद ग्रहण करते हैं उस तारीख से पाँच वर्ष का उनका कार्यकाल होता है अधिकतम। राष्ट्रपति भारत की स्थिति में पुनः चुने जा सकते हैं। राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया, उस पर हम आगे बात करेंगे। फिलहाल उतना समझें कि उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। और जो चुनाव होता है वह जनता नहीं करती। अध्यक्षीय प्रणाली में चुनाव जनता के द्वारा होता है राष्ट्रपति का, जहाँ राष्ट्रपति के पास सारी शक्तियाँ निहित होती हैं और वह मात्र औपचारिक राष्ट्रपति नहीं रहता, बल्कि वास्तव में वह सर्वशक्तिमान रहता है। लेकिन ऐसी चुनाव प्रणाली में, ऐसी व्यवस्था में जहाँ राष्ट्रपति मात्र औपचारिक प्रधान है, वहाँ राष्ट्रपति का चुनाव जनता नहीं करती, बल्कि उसका निर्वाचन अप्रत्यक्ष तरीके से होता है। अप्रत्यक्ष मतदान के मायने भी हम बाद में समझेंगे। फिलहाल हम याद रखें कि इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का, उसे पुनः चुना जा सकता है और अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली से उसका चयन होता है। कभी-कभी ऐसा भी अवसर हो सकता है, ऐसा ऐसी बात हो सकती है जब औपचारिक शक्तियां या औपचारिक रूप से प्रधान रहते हुए भी राष्ट्रपति के द्वारा कुछ ऐसा कार्य किया गया हो जो देश की प्रतिष्ठा में धब्बा हो। ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति को हटाने का प्रावधान है, राष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रावधान। इस राष्ट्रपति को पद से हटाने के प्रावधान को कहते हैं महाभियोग। ये एक लंबी प्रक्रिया है, राजनीतिक प्रक्रिया है, जिसका संविधान में पूरा प्रावधान किया गया है। उसे प्रधानमंत्री मात्र अपने मंत्रिमंडल के अनुमोदन पर या अपने स्वयं के विवेक पर उसे हटा नहीं सकता, क्योंकि वो देश का मुखिया है, भले ही औपचारिक मुखिया हो। उसे हटाने के लिए एक लंबी प्रक्रिया है, क्योंकि देश के मुखिया को हटाना बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है। देश की इमेज को लेकर भी इस पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है, हटाने के कारणों को आदि को। तो इसलिए एक उस प्रक्रिया को कहते हैं महाभियोग की प्रक्रिया। राष्ट्रपति को केवल महाभियोग की प्रति प्रक्रिया से हटाया जा सकता है और राष्ट्रपति को अप्रत्यक्ष मतदान के जरिए ही चुना जाता है। जहां तक महाभियोग की बात है, उस पर सामान्यतः संविधान के उल्लंघन का आरोप लगाकर ही महाभियोग किया जा सकता है। संविधान के किसी प्रावधान का उल्लंघन करने पर राष्ट्रपति पर महाभियोग का प्रस्ताव लाया जा सकता है उसके खिलाफ और फिर उसको हटाने का प्रावधान किया जा सकता है। भारत में राष्ट्रपति के भारत की जो कार्य प्रणाली है, भारत की जो कार्यपालिका है या भारत की जो राजनीतिक शासन प्रणाली है, उसमें राष्ट्रपति को बेहतर, राष्ट्रपति की स्थिति को बेहतर समझने की प्रक्रिया हमने शुरू कर दी यहाँ पे। और ये जाना कि राष्ट्रपति भारत में देश का प्रधान है, औपचारिक मुखिया है, नाम मात्र को राष्ट्रपति हैं। इससे पहले हम आगे बढ़ें कि राष्ट्रपति की शक्ति और स्थिति क्या है, ये समझना जरूरी है कि हम राष्ट्रपति के बारे में पहले क्यों समझ रहे हैं, जो कि केवल नाम मात्र को राष्ट्रपति है। इससे पहले कि हम राष्ट्रपति के पावर्स, उसकी पोजीशन, उसकी महत-, महत्ता आदि को और गहराई से समझने की कोशिश करें, सवाल ये उठता है कि आखिर इसको प्राथमिकता क्यों दे रहे हैं, प्रधानमंत्री को क्यों नहीं, जिसके हाथ में वास्तविक सत्ता है। इस प्रश्न का उत्तर केवल यही है कि कार्यपालिका में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों शामिल हैं। जैसे विधायिका में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों शामिल हैं, ऐसे ही कार्यपालिका में भी राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री दोनों शामिल हैं। पहली बात, इसलिए दोनों का अध्ययन करना जरूरी है। तो अब सवाल आता है राष्ट्रपति का पहले क्यों? इसलिए क्योंकि राष्ट्रपति देश का मुखिया है, औपचारिक मुखिया है। इसको समझने के लिए हम आगे शक्तियों का अध्ययन करेंगे, पर संवैधानिक दृष्टि से देश का मुखिया तो है। इसलिए हम राष्ट्रपति के शक्तियां, राष्ट्रपति की स्थिति, राष्ट्रपति के विशेषाधिकार और भी अन्य जो राष्ट्रपति से संबंधित मुद्दे हैं उसका अध्ययन पहले पूरा करें। उसके बाद फिर वास्तव में हम उस कार्यपालिका का या कार्यपालिका के उस अंग का अध्ययन करने जाएंगे जो सही मायने में हमारी दृष्टि में कार्यपालिका है।